हेलो एवरीवन, लास्ट टाइम मैंने आपको बच्चों की कंसंट्रेशन लेवल को कैसे बढ़ाएँ उसको पार्ट वन में डिस्क्राइब और मेंशन किया, जिससे मैंने उनकी दो एक्टिविटीज़ पर आपको यूज़ करने के लिए कहा था कि एक तो आप सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर when the oxygen level is high आप उनको मेडिटेशन कराएँ। सेकेंडली उनकी वाटर टेंडेंसी इंक्रीज़ करें कि वो पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएँ। <clears throat> नाउ आज पार्ट टू में मैं आपको ये बताऊँगी कि आप बच्चों को और शांत और उनको कॉन्सेंट्रेटेड करने के लिए और क्या-क्या कर सकते हैं। इसके लिए पहले मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनानी चाहूँगी। जैसे कि आपने देखा होगा कि पुराने टाइम में जब भगवान श्री राम इस धरती पर आए तो उन्होंने जाकर के आश्रम में और अलग-अलग जगहों पर जाकर शिक्षा प्राप्त की। अगर वो चाहते तो वो अपने राजमहल में रहकर भी शिक्षा प्राप्त कर सकते थे, लेकिन उन्होंने आश्रम में ही जाकर शिक्षा प्राप्त करने का क्यों सोचा? क्योंकि आश्रम का क्या मतलब होता है कि आश्रम का मतलब है आ जमा श्रम, आइए और श्रम कीजिए। अर्थात आजकल हम देखते हैं कि बच्चों के अंदर लेजीनेस बहुत ज़्यादा है और बच्चे अपनी लेजीनेस की वजह से पेरेंट्स को इग्नोर करना और बहुत सी ऐसी चीज़ें, जैसे अगर एक मम्मी अपने बच्चों को कोई काम बता रही है तो वो नहीं सुनता और मतलब वो इग्नोर करके इधर उधर अपनी एक्टिविटीज़ में लगा रहता है, अपनी माँ को इग्नोर करता है और फ़ोन में लगा है, गेम खेल रहा है या फिर कोई क्रिएटिविटी कर रहा है, आर्ट कर रहा है, तो वो उसी में रहता है। उसके पीछे रीज़न क्या है कि हम डे टू डे लाइफ में बच्चों को कंफर्ट्स देने के लिए उनको इतना लेज़ी बना देते हैं कि उनको हम सब चीज़ें वहीं प्रोवाइड करेंगे जैसे वो वहाँ पर होते हैं, उनको हम पैम्पर करते हैं, उनको हम एक्स्ट्रा अटेंशन देते हैं और ऐसी बहुत सारी हम उनके साथ ऐसी नेचर प्रिडिक्ट करते हैं जिससे बच्चों के अंदर लेजीनेस क्रिएट होती है और ढीलापन क्रिएट होता है। लाइक वो आपको स्ट्रिक्ट वे पर नहीं लेते, उनको लगता है कि ये तो रोज़ का काम है, मम्मी रोज़ बोलती रहेगी, रोज़ सुनाती रहेगी और वो आपको सुनना पसंद नहीं करेंगे। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले बच्चों को फिजिकल वर्क और फिजिकल स्ट्रेंथ में इन्वॉल्व कीजिए। मतलब कि बच्चों को सुबह उठकर सिखाइए कि खुद अपना बिस्तर कैसे साफ करना है और उसको कैसे ठीक करना है। अगर वो अपने दिन की शुरुआत इस तरीके से करते हैं, अगर वो अपने बिस्तर को सही करते हैं और बिस्तर से उठते हैं, तो उनके एक के बाद एक हर एक एक्टिविटी जो है रेगुलर वे में और एक अच्छे रूप में वो अंजाम तक ज़रूर पहुंचेगी। फॉर एग्जाम्पल, जैसे वो सुबह उठे, उन्होंने अपना बिस्तर समेटा, उसके बाद वो आपके दिनचर्या के बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जिसमें आप बच्चों की हेल्प लीजिए। बच्चों को खेलने के लिए, मनोरंजन के लिए टीवी में, फ़ोन में आप उनको उनका मन घुसा देते हैं या वो वहाँ जाते हैं, इधर उधर काम करते हैं। ये सब करने से अच्छा आप उनको अपने साथ एक्टिविटीज़ में, घर के कामों में और बहुत सारे ऐसी जो परेशानियाँ होती हैं या जिसमें मम्मी सोचती है कि हाँ मेरा बच्चा ये काम करने में मेरी हेल्प कर सकता है, तो वो ज़रूर हेल्प करेगा। इससे उसकी एक इंटरनल स्ट्रेंथ तो क्रिएट होगी ही होगी, साथ ही साथ वो इन्वॉल्वमेंट जब लेगा और वो आपके साथ काम करेगा तो आपकी बात को ज़्यादा सुनेगा, समझेगा, क्योंकि उसको सब समझ आएगा कि मेरी माँ कैसे काम करती है और मैं उसका कैसे हाथ बटाता हूँ, तो उसको इस चीज़ का पता चलेगा।
जब बच्चा आपके साथ घर के हर काम में हाथ बटाएगा तो इसी तरीके से जब एक माँ उसको अपनी फीलिंग्स शेयर करेगी और उसको बोलेगी कि बेटा तू पढ़ लिख कर ज़िंदगी में कुछ बन, मैं चाहती हूँ कि जिस तरीके से हम अपने जीवन में परेशानियाँ उठा रहे हैं, हम अपने जीवन में इस तरीके से संघर्ष करें, तू ऐसा संघर्ष ना करे, आने वाला टाइम और आने वाला भविष्य तेरा बहुत अच्छा हो। और आप हमेशा देखना कि जो लोग अपने बच्चों को ज़्यादा पैम्पर करते हैं, ज़्यादा मनोरंजन में डालते हैं, जो उनको tab, phone, video games provide करते हैं, ऐसे बच्चे हमेशा देखना कि हर एक लग्जरी और कंफर्ट में कभी भी एक इंटेलिजेंट और एक कामयाब व्यक्ति का निर्माण नहीं हो पाएगा। वो बच्चा भविष्य में जाकर आदी हो जाता है, लेजी हो जाता है और मनोरंजन अर्थात मन का रंजन, वो अपने मन के पीछे लगता है, जो अपने कर्तव्यों से, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से दिल चुराना शुरू कर देता है। और जो बच्चा अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से दिल चुराएगा वो कभी लाइफ में सक्सीड नहीं हो सकता। इसलिए आप बच्चों को डे टू डे एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व कर सकते हैं और उनके साथ अपने हर फीलिंग्स को शेयर करते हुए उन्हें यह समझाया जा सकता है कि किस तरीके से वो अपनी लग्जरीज और कंफर्ट से बाहर निकल के रियल लाइफ से एक रियल लाइफ की ओर टर्न ले और अपनी लाइफ को कैसे सक्सीड करें। और जब आप उनको ऐसा समझाते हैं और ऐसा उनको जब गाइड किया जाता है तो वो और ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड वे में अपनी पढ़ाई की ओर बढ़ते हैं और जीवन में कुछ बनना चाहते हैं, अपने माँ बाप का नाम रोशन करना चाहते हैं और अपने माँ के भावों को दिल में ध्यान रखते हुए वो जी तोड़ मेहनत करते हैं और क्लास में और कक्षा में फर्स्ट रैंक ज़रूर हासिल करते हैं। So thank you so much. Next video में मैं आपको ज़रूर और भी ऐसी बातें बताऊंगी जिससे आप अपने बच्चों को गाइड कर सके, जिससे उनको प्रोत्साहित किया जा सके और जिससे वो लाइफ में आगे जाकर कैसे एक कामयाब इंसान बने और कैसे उसका जीवन संतुलित हो। ऐसे बहुत सारे टिप्स और बहुत सारी रेगुलर बातें मैं आपको बताऊंगी। अगर आपको ये चैनल पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट्स करना मत भूलिएगा, इसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप जब सब्सक्रिप्शन करें तो ऑटोमेटिकली वो वीडियो आपके चैनल पर अपडेट होती रहे और अपने आप से खुल जाए, आपको सर्च ना करना पड़े। क्योंकि कई बार जब हम कोई वीडियो देखते हैं तो वीडियो को हम सर्च करते हैं नेक्स्ट टाइम तो हमें वो वीडियो नहीं मिलती। तो अगर आपको ये चैनल अच्छा लगेगा, अगर आप इसको सब्सक्राइब करेंगे, नेक्स्ट टाइम आप इसको अपनी स्क्रीन पर देख पाएंगे। So thank you so much, thank you.